नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS और मैं युधिष्ठिर उपाध्याय। कोरोना ने पूरे देश में कोहराम मचाया हुआ है। लोगों को दवाई से लेकर ऑक्सीजन और इंजेक्शन तक नहीं मिल पा रहे हैं। खासकर सबसे ज्यादा किल्लत ऑक्सीजन की हो रही है, जिसकी वजह से लोग दम तोड़ रहे हैं। हालात हर रोज बिगड़ते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। वो तो इस महामारी में लोगों की मजबूरी का फायदा उठाकर कालाबाजारी करते हुए मनमानी कर रहे हैं। हालांकि मानवता के दुश्मन बने ऐसे जाहिलों को यूपी की योगी सरकार सबक भी सिखा रही है। सीएम योगी ने प्रशासन को सख्त आदेश दे रखे हैं कि जो भी दवाओं, इंजेक्शन या फिर ऑक्सीजन की कालाबाजारी करते हुए पाया जाता है, उस पर तगड़ी कार्रवाई करते हुए NSA लगाया जाए। इसी बीच ghazibad police ने समीर उर्फ सलीम नाम के व्यक्ति को कालाबाजारी करते हुए पकड़ा गया है। इस आदमी के पास से पुलिस को 638 oxygen cylinder बरामद हुए हैं। यूपी पुलिस ने इस संबंध में अपने ट्विटर पर ट्वीट कर जानकारी दी है। पुलिस ने कहा है कि ghazibad police ने 638 oxygen cylinder बरामद किए हैं और आरोपी समीर उर्फ सलीम की गिरफ्तारी भी हुई है, जो इसे ज्यादा कीमतों पर बेच रहा था। हम राज्य भर में जमाखोरों और जालसाजों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। इन्हें गैंगस्टर और NSA के तहत हिरासत में लिया जाएगा। यानी कि कालाबाजारी करते हुए पकड़े गए समीर उर्फ सलीम पर पुलिस गैंगस्टर और NSA के तहत भी कार्रवाई करेगी। वहीं एसपी सिटी प्रथम निपुण अग्रवाल ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि तेजी से बढ़ते कोरोना संक्रमण के कारण ऑक्सीजन की मांग बढ़ गई है। इस दौरान कुछ लोगों ने ऑक्सीजन की कालाबाजारी शुरू कर दी है। इस पर अंकुश लगाए जाने के मकसद से एसएसपी अमित पाठक के निर्देश पर एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। दरअसल पुलिस को सूचना मिली थी कि थाना लिंक रोड क्षेत्र अंतर्गत साइट 4 B30 औद्योगिक क्षेत्र में एक फैक्ट्री है। वहां पर भारी मात्रा में कालाबाजारी के लिए छोटे बड़े oxygen cylinder जमा किए जा रहे हैं और यहीं से ऑक्सीजन की कालाबाजारी की जाती है। सूचना के आधार पर पुलिस ने जब छापेमारी की तो मौके पर समीर उर्फ सलीम मौजूद मिला। वहीं फैक्ट्री में 638 छोटे बड़े खाली oxygen cylinder भी बरामद हुए। गिरफ्तार किए गए समीर उर्फ सलीम ने पूछताछ में कहा कि वो जय गोपाल इंटरप्राइजेज का कर्मचारी है और अपने मालिक जय गोपाल मेहता के कहने पर छोटा सिलेंडर 10,000 रुपए और बड़ा सिलेंडर 30,000 रुपए में बेचता था। पुलिस के मुताबिक सलीम का मालिक अभी फरार है, उसकी तलाश जारी है। जल्द ही उसे भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा और दोनों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि इससे पहले प्रयागराज से कालाबाजारी करते हुए 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने इनके पास से 5 सिलेंडर बरामद किए थे। इनमें एक भरा हुआ था जबकि 4 सिलेंडर खाली थे। शुरुआती पूछताछ में पता चला कि वो लोग 20 से 35,000 रुपए एक सिलेंडर के लिए लोगों से वसूलते थे। तो इस तरह से संकट काल में लोगों की मजबूरी का फायदा उठाकर मनमानी करने वाले लोगों की लगातार धरपकड़ की जा रही है, लेकिन फिर भी ये कालाबाजारी करने वाले लोग बाज नहीं आ रहे हैं। देश और दुनिया की तमाम खबरों को पाने के लिए देखते रहिए VK NEWS. नमस्कार।